पानी में चलने वाला प्लेन, हवा में चलने वाला होवरबोर्ड, बाथरूम साफ करने वाला रोबोट और गेम के अंदर घुसने वाला बॉडी कंट्रोलर, इनसे भी काफी तगड़ी तगड़ी futuristic चीजें मार्केट में आ चुकी हैं। सबसे पहले है एक 250 वॉट की फ्लैश लाइट। हम जो फ्लैश लाइट यूज करते हैं मतलब यूजुअली 4 से 8 वॉट के अराउंड की होती है, बट अगर मैं आपको बोलूं कि इसके अंदर 200 गुना ज्यादा ब्राइट लाइट की टॉर्च है, इसमें 12000 लूमेंस की लाइट है। आप इससे सूखी घास या फिर पेपर आराम से जला सकते हो। अगर हाथ पे मार दिया, इससे बलून मारो, बलून फट जाएगा, बंदे के ऊपर मारो, फ्यूचर उसका ब्राइट हो जाएगा। जैसे हमने हाथ में लगने वाले कंट्रोलर देख रखे हैं, आंखों में लगने वाले जो गेमिंग के हेडसेट होते हैं वो भी हमने देख रखे हैं, बड़े-बड़े वीआर हेडसेट भी आते हैं, बट पूरी दुनिया में बस एक ही ऐसा gadget है जो पूरी बॉडी का कंट्रोलर बन जाता है। ये पूरी बॉडी पे लगने वाला कंसोल है। आपके पैरों के नीचे एक अलग से सर्कल वाला प्लेटफॉर्म सा लग जाता है, यानी आपके पूरे बॉडी के एक्शंस के हिसाब से चलेगा। जैसे समझ लो आप हेड टिल्ट कर रहे हो तो गेम में भी टिल्ट होगा, और अगर आपने स्पीड बढ़ा दी तो प्लेयर की भी स्पीड बढ़ जाएगी। शूटिंग के गेम की बात करो तो हाथ में भी जो गन वाला होता है तो वो सेम कंट्रोलर से हो जाता है। मैं डेफिनेटली एक्साइटेड इसलिए हूँ क्योंकि जीटीए आने वाला है एंड उसमें भाई रियल वर्ल्ड वाली फील आ जाएगी थोड़ी सी। भाई मैं आपको एक सीक्रेट चीज बता दूं, आप पानी से अपना फोन चार्ज कर सकते हो। मैंने लाइफ हैक देखे थे, वो नहीं है, ऑलरेडी दुनिया में हो रहा है। जैसे एक्चुअली बिजली को आपके घर तक लाने के लिए डैम्स वैम्स को यूज करके भाई टरबाइन बना के इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है एंड फिर उसी बिजली को ट्रांसफॉर्मर्स के थ्रू, तारों के थ्रू आप तक पहुंचाया जाता है। बट वाटर टरबाइन एक स्पिनिंग व्हील होता है जो बहते हुए पानी की फोर्स को पकड़ लेता है एंड उसको एनर्जी में बदलता है। इसको हाइड्रो इलेक्ट्रिक जनरेटर बोला जाता है एंड इसको मीडियम स्केल पर घर पे भी आप कर सकते हो। लैपटॉप या फिर एक कार की जो बैटरी होती है उसको आप चार्ज कर सकते हो, ये मतलब ऐसे टरबाइन सा क्रिएट करके। एंड अगर बाथरूम में आपके फोन की बैटरी खत्म हो जाए तो आपको पता है फिर घुमाना शुरू कर देना। भाई एक ना रिसेंट एक काफी कूल सा फोन आया था, ह्यूमेन पिन करके, आप लोगों ने पता नहीं सुना है कि नहीं। एआई वाला gadget है, उसने एक पिन सी बनाई है, ये ऐसे यहाँ पे लग जाती है और आपके हाथ पे या जो भी इसको सरफेस में लेगी उस पे अपना डिस्प्ले दिखाती है। है ना, आप पूछोगे ठीक है हाथ पे डिस्प्ले आ जाता है, बट यूज कैसे करेंगे? यूज आप उंगली से टच करके कर सकते हो। ऐसे उंगली 1 2 3 4। आपको मेडिटेशन सीखनी पड़ी इसके लिए। हमने ऐसे इस टाइप के डिस्प्ले पहले यूज कर रखे हैं, जैसे एक पियानो था एंड वो प्रोजेक्टर की तरह काम करता है, काफी कूल सा लगता था, बट अब ये हाथ पे करा जा सकता है। अब ये लॉन्च नहीं हुआ है, इस साल मार्च में शिप हो जाएगा, तो हम जैसी ऑर्डर आता है हमारे पास आप तक पहुंचा देंगे वीडियो। Let's go. हमने रिसेंटली काफी एक नई सी चीज ली है, एक चलने वाला सूटकेस है जिसपे आप बैठ के भाई अपना सवारी वारी कर सकते हो, बट ये एक बाइक है जो सूटकेस बन जाती है क्योंकि इसके व्हील्स फोल्ड हो जाते हैं। इसमें आपको 28 इंच के व्हील्स मिलते हैं, पंचर प्रूफ नहीं है, पंचर अंचर नहीं होगा। अलग अलग तरीके से आप इसको फोल्ड कर सकते हो, सूटकेस की तरह कहीं पे भी लेके जाना हो वो वाली सारी चीजें भी कर सकते हो। बस सूटकेस में एक दिक्कत है, इसके अंदर सामान नहीं आ पाया। नेक्स्ट भाई एक गेमिंग चेयर है जो गेमिंग रूम के बराबर है पूरी, और एक्स एक इमर्सिव स्टेशन है जो आपको गेमिंग और वर्क दोनों में बेस्ट परफॉर्मेंस प्रोवाइड करे। इसको अलग से ही बनाया गया कि आपको पूरी प्राइवेसी इसके अंदर मिल जाती है। 27 इंच के तीन मॉनिटर्स इसके अंदर लगा रखे हैं तो मल्टीपल चीज़ें आप एक बार में कर सकते हैं। साथ में सराउंड साउंड वाले स्पीकर्स हैं, काफ़ी रियलिस्टिक सी फील आती है। बैठने में भी भाई रिक्लाइनर सा लगा रखा है तो आप मस्त मूवी वूवी स्टडी मटेरियल को देखना देखना तो आप काफ़ी आराम से देख सकते हो। सबसे बड़ी दिक्कत क्या है जीवन में, टॉयलेट हमको खुद साफ करना पड़ता है, बट रोबोट्स आ चुके हैं जो टॉयलेट्स को क्लीन करते हैं। गिडल टॉयलेट क्लीनिंग रोबोट है, दुनिया का पहला पोर्टेबल रोबोट है जो आपके टॉयलेट क्लीन कर सकता है। तो आपका बस काम जो है वो आप जैसे ही आपने कर लिया उसके बाद बटन दबाना, ये सारे कंपोनेंट्स भाई के वाटरप्रूफ हैं, आने जाएगा पॉट वॉट साफ कर देगा ऑटोमेटिक। ये मेरे को बस एक दिक्कत लग रही है, मैंने वीडियो में तो इन्होंने बड़े प्यार से दिखाया, बट छींटे ईंटे हवा में नहीं उड़ती होंगी। ऊपर कहीं आप गए टॉयलेट तो बहुत बढ़िया साफ करा, बट छत जो है वो थोड़ी पीली हो गई है, कुछ भी हो सकता है। आप लोगों ने मूवीज में देखा होगा हीरो अपने उंगली से इशारे इशारे करता है और कुछ हो जाता है, डिवाइसेस को कंट्रोल कर लेता है। ये देखने में डेफिनेटली काफी futuristic सा लगता है, बट अब ये पॉसिबल हो चुका है। इसमें मोशन सेंसर है तो आपकी फिंगर की जो मूवमेंट है वो स्क्रीन पे शो करता है, और मतलब आप इस उंगली को एज माउस यूज कर सकते हो। इसको बस दिक्कत है कि आपने यूज करते समय उंगली ऐसे नाक में डाल लिया, कान में डाल लिया, ये कुछ अलग ही कर देगा। नेक्स्ट वाला gadget देखो, काफी लोग होते हैं जिनको स्विमिंग नहीं आती और वो दूसरे लोगों को भी डुबाते हैं। समझ लो आपको स्विमिंग आती है और आपका दोस्त है इसको नहीं आती स्विमिंग, वो डूब रहा है, उसके लिए आप भगवान से प्रार्थना करो कि भाई इसको प्लीज बचा लो, क्योंकि अगर आप खुद गए तो दो मरेंगे ना, अशुभ हो जाएगा। नेक्स्ट वाला gadget आप लोगों के काम आएगा अगर स्विमिंग नहीं भी आती। इसका नाम है रेस्ट्यूब एक्टिव। जैसे कार्स में एयर बैग्स होते हैं, ये सेम तरीके से ही काम करता है। जब आपको लगे कि भाई आप पानी में डूबने लगे तो इसका स्ट्रिंग खींच के इसको आप एक्टिवेट कर सकते हो और इसके अंदर हवा भर जाएगी और आप ऑटोमेटिकली फ्लोट करने लगोगे। सात हजार रुपए तक का ये आएगा। लाइफ जैकेट के कंपैरिजन में काफी लाइट वेट है, काफी कॉम्पैक्ट सा है। हमने देखो इलेक्ट्रिक स्प्लेंडर अंडर सब ट्राई कर रखी है, बट ये वाली बाइक ना ये सबसे अलग है। ये एक ऊनो ट्रांसफॉर्मर बाइक है, काफी अलग सी बाइक है भाई। इसमें फोल्ड करके आप बैग है इसको सूटकेस में भी कैरी कर सकते हो और सिंगल अगर चार्ज करो पचास किलोमीटर तक चल जाती है। ट्रैफिक में भी काफी आराम से निकल विकल जाती है। ट्रांसफॉर्मर वाली फील तो भाई डेफिनेटली दे रहा है। देखो अब इतनी कूल कूल चीजें दिखाई है तो एक और मस्त चीज दिखाता हूँ। ये पानी पे चलने वाली साइकिल है। मैं बताता हूँ, भाई ने एक रिक्शे को उठाया और मैं टायर लगा दिए और इसको बड़े आराम से ये लोग पानी में चला पा रहे हैं। बट इसमें बस एक ही चैलेंज है कि ये पानी जो है नीचे स्टिल होना चाहिए। अगर समुंदर में चलाने गए, आपको लग रहा है आप सामने जा रहे हो बट एक्चुअली आप ऊपर जा रहे हो। एक ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई जिससे आप कार के आर पार देख सकते हो। देखा होगा आपने लोगों को ना सड़क के बीच में अचानक से रुकने की बहुत आदत है, देख नहीं पाते कि यार भाई ये सामने आगे गाड़ी भाई ने क्यों रोक रखी। आप अपनी कार में बैठ के आगे जो कार है उसका रास्ता आप देख सकते हो। एक ऐसी कार बन चुकी है जो पहाड़ पे चढ़ सकती है। स्पेशल बाइक बना दी है ऊपर चढ़ने के लिए। ये है ना एक अलग सा ही कार बोल लो, व्हीकल बोल लो, बाइक बोल लो, अलग सा ही है कुछ चार पहिए वाला। पेट्रोल भी नहीं चाहिए होता और गाड़ी की डिक्की में फिट जाता है, छोटा सा। कोयोटे नाम से इसको एक्सट्रीम ऑफ रोड गाड़ी जो बोलते हैं, इसको बनाया वैसे हैंडीकैप लोगों के लिए था, बट इसमें स्पेशल बात यह है, दिखने में आपको थोड़ी छोटे बच्चों वाली गाड़ी लगी, बट एक्चुअली में अंकल जो बजा देगी ऊपर, मतलब पहाड़ के ऊपर।
ये बेसिकली एक ऑफ रोडिंग वाली गाड़ी है, तो इसको पानी वानी पे चलाना है, नहर वहर के आसपास लेके जाना है, तो ये इतनी पावरफुल है कि चढ़ जाती है। बस दिक्कत ये है कि आप इसको बाहर लेके जाओगे सड़क पर पे थोड़ा लोग मजाक बनाएंगे। ऑन रोड गाड़ी नहीं है ना, ऑफ रोड गाड़ी है, सड़क पे मजाक। एक बहुत पतली सी रस्सी जो एक इंसान को रोक सकती है। कोई समझ लो चोर वोर है, उस चोर को रोकने के लिए आपको उसके ऊपर पत्थर मारना पड़ता है, चीजें करनी पड़ती है, वो चक्कू उक्कू निकाल ले क्या पता। बट भाई बोला रैप करके एक वेपन है जिसको आप थ्रो करोगे तो सामने वाले इंसान को पैरों में घूम घूम के रोक लेगा एंड वो खोल नहीं पाएगा उसको। ये बहुत ही पावरफुल होता है एंड इसको खोलने में घंटों लग जाते हैं, तो चोर आपका फंसा रहेगा आधे घंटे तक। मेरे को पर्सनली काफी मस्त लगा, बट अगर चोर के साथ थोड़ी कैंची रही तो थोड़ा दिक्कत आ जाएगा, या फिर अगर हमने गलत फेंक दिया और चोर की जगह आंटी को लग गया तो आंटी बेचारी बैठी है। नेक्स्ट वाला gadget, एक ऐसी कार में आप अपना पोर्टेबल किचन लेके घूम सकते हो, ऐसा है। देखो मैं बताता हूँ, ये रिवियन की R one T electric truck है और इसके अंदर एक कैंप किचन वाला एक्सटेंशन है जिसको आप गाड़ी से कभी भी निकाल के अपना एक पोर्टेबल किचन बना सकते हो। इसमें आप दो गैस बर्नर लगा सकते हो भाई, एक पे दाल बनाओ एक पे चावल, दोनों को मिलाओ, अपना पिकनिक डन, वो एंजॉयमेंट फुल टू। और इसके साथ एक वॉश बेसिन तक दे रखा है। बेसिकली होता क्या है, काफी सारे लोग पिकनिक पे जाते हैं अपने जंगल वंगल में पार्टी करने, तो उन सब के लिए अपना पार्टी के लिए भी है, दाल चावल बनाए, प्यार से रहे। किसी ने जीटी अगर खेली हो तो उसमें एक चीट कोड होता था सीवीएस करके, उसको डालो तो आपकी कोई भी गाड़ी है पानी पे चलने लगती थी, वो वो मजा आता था। रियल लाइफ में चीट कोड तो नहीं चलता, बट एक एटीवी है जो एक हाइड्रो कार में कन्वर्ट हो जाती है। मतलब बेसिकली ये कार आपको रास्ते पे भी आप चला सकते हो और पानी के अंदर भी चल जाती है। इसके अंदर एक बटन दे रखा है, जैसे आप ये बटन दबाओगे वैसे इसके टायर वायर थोड़े ऊपर जाते हैं, पूरा बोट की शेप में फॉर्म ले लेता है एंड भाई अपना मस्ती से चलता रहता है। देखो मेरा मन तो होता है कि गली में ना पानी भर जाता है, बस अपना बोर्ड बना वो। भाई क्या आपको पता है कि बाहर की दुनिया में ड्रोन से सफाई हो जा रही है खिड़कियों की, तो इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग आप देखते हो, आपको क्या लग रहा है कि वो उसकी खिड़कियां कौन साफ कर रहा है? स्पाइडरमैन तो है नहीं वहां पे भाई। वैसे बिल्कुल मजाक नहीं, काफी लोग हैं जो स्पाइडरमैन वाले काम कर रहे हैं। इन खिड़कियों को साफ करने के लोगों को अपनी जान खतरे में डालनी पड़ती है। एक न्यूयॉर्क की कंपनी ने इसको बनाया। ये ड्रोन एक बिल्डिंग के तीन से छह फीट दूर रह के पानी की पहले पिचकारी मारता है, फिर एक कपड़े का रोल होता है भाई जिससे कांच पूरा साफ हो जाता है एंड इसको इजीली आप रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हो। मेरे को ये ड्रोन पर्सनली काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा, थोड़ा सा होली की पिचकारी वाली याद आ गई थी मेरे को, बट है तो भाई अलग सा। ये है एक futuristic बाइक जो दिखने में काफी कूल सी लग रही है, बट है थोड़ा सा अलग सी। ये टीएमसी डूमोंट इसका नाम है एंड एक आर्ट पीस जैसा दिखता है। इसमें 300 हॉर्स पावर वाला रोल्स रॉयस का कॉन्टिनेंटल एयरक्राफ्ट इंजन लगा रखा है। हबलेस व्हील्स हैं जो किसी भी मोटरसाइकिल में आपने कभी नहीं देखे होंगे। एंड इसके साथ साथ व्हील्स 36 इंचेस के हैं। 36 इंचेस के व्हील्स गाड़ियों में भी नहीं आते, ट्रक के होते हैं भाई इतने बड़े व्हील। ये मोटरसाइकिल पूरी फुल्ली फंक्शनल है और उसने अवार्ड भी जीता। ये मोटरसाइकिल का नाम है ब्राजीलियन एयरक्राफ्ट पायनियर, नाम भाई डेफिनेटली थोड़ा अलग सा। वैसे बाइक एक्चुअली काफ़ी मस्त नहीं है, यहाँ नहीं चल पाएगी, स्पीड ब्रेकर आएगा हालत टाइट हो जाएगी बाइक की। देखो अभी तक हमने इलेक्ट्रिक कार्स देखी हैं, इलेक्ट्रिक बाइक, स्कूटर सब कुछ आ चुके हैं, इलेक्ट्रिक साइकिल भी आ चुकी है, हमने रिव्यू कर रखी है चैनल के ऊपर। ये है एक इलेक्ट्रिक प्लेन, ये है रिजेंट इलेक्ट्रिक सी प्लेन जो कि डायरेक्ट पानी से टेक ऑफ कर सकता है। ये एक साथ 12 लोगों को बिठा के 290 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है और आप बड़े आराम से नॉर्मल इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तरह इसको चार्ज भी कर सकते हैं। ये एक बोट बन के वैसे पानी में भी चल सकता है, आप इसको पानी में बोट की तरह चला सकते हो। भाई अगर इसके अंदर पहिए भी लगा देना तो ये पानी पे हर जगह चल जाता है। अगर आपको कहीं पे भी जाना है, आपके पास साइकिल है, बाइक, कार, लेकिन न्यूजीलैंड में कुछ अलग से ही कर रखा है। यहाँ पे लोग यूज कर रहे हैं स्वीप, ह्यूमन पावर्ड मोनोरेल सिस्टम। ये बेसिकली केबल कार की तरह दिखती है, बट इस मशीन में कोई मोटर वोटर नहीं है, आपको मेहनत से चलाना पड़ता है। न्यूजीलैंड में बोलते हैं नहीं भाई, मेहनत के बिना कुछ नहीं मिलेगा, तंदुरुस्ती रहनी चाहिए। आप पेडल मार के इसको साइकिल की तरह चलाओगे और ऊपर ही चलेगा। अब साइकिल की चेन उतर के तो मुझे नहीं पता क्या होगा। मेरे को एक बात नहीं समझ आती, अब जैसे नॉर्मल साइकिल आप चला रहे हो, थोड़ा हॉर्न वॉर्न मार के आपने ओवरटेक कर लिया, यहाँ अगर सामने वाला ढीले से चला रहा है, वो अपना चिल करने आया है, तो फिर क्या करोगे, उसको धक्का मार के आपको भी चलाना पड़ेगा। मैं यही करने वाला हूँ, कोई और पीछे मेहनत करेगा डबल। फिसोट स्टैंड अप फिशिंग कायाक है, ये एक मोटराइज्ड कायाक है, मोस्टली ये फिशिंग के लिए यूज होती है। इस gadget से आप पानी पे चल सकते हो, ऑलमोस्ट चल सकते हो। बेसिकली इस पर आप अगर खड़े रहते हो तो मशीन बोट की तरह चलती रहती है। तो आपको रॉड होल्डर्स मिल जाते हैं, जिससे आप बैलेंस आपका गिरेगा नहीं। टर्न लेने के लिए भी इसमें नीचे वाले रॉड को आपको घुमाना पड़ता है, लेकिन इसकी स्पीड थोड़ी सी कम है, दस माइल्स पर आवर। तो अगर कोई बड़ी मछली आपके हाथ आ गई तो आपको पता नहीं कि आप मछली का डिनर करोगे या वो आपका। नेक्स्ट है स्विच बॉट कर्टेन। भाई हर चीज स्मार्ट हो रही है तो अब आपके पर्दे भी स्मार्ट हो रहे हैं। बेसिकली आप किसी भी एक नॉर्मल पर्दे को एक स्मार्ट पर्दे में कन्वर्ट कर सकते हो। एक रिमोट कंट्रोल से आप कंट्रोल कर सकते हो अपने पर्दों को। ये वॉइस कंट्रोल आपको देता है, जिससे आप अपने कर्टेन्स को अपनी आवाज से भी कंट्रोल कर सकते हो। उसके साथ साथ आपको टाइमर का भी ऑप्शन मिल जाता है कि वह रात हो रही है तो पर्दे बंद कर दो। काफी सारे वैसे लग्जरी होटल्स में इस टाइप का रहता है, बट ये थोड़ा सस्ता जुगाड़ है, तो आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। तो नेक्स्ट वाली gadget के लिए थोड़ा सा इमेजिन करना, आप समझ लो एक ऐसी जगह आप फंस गए जहां पे कोई नेटवर्क नहीं एंड आपको अपनी माशूका को I love you भेजना बहुत जरूरी है, नहीं तो इसके लिए एक अलग से gadget है, जूलियो सैटेलाइट कम्युनिकेटर। ये सैटेलाइट से डायरेक्ट भेजेगा। इसमें आप मैसेजिंग चेक इन कर सकते हो, एसओएस अलर्ट कर सकते हो, और ये एंड इसको सेलुलर डेटा जो आपका आता है या सेलुलर टावर की जो कवरेज होती है उसकी कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट सैटेलाइट से कम्युनिकेट करता है। 200 प्लस घंटे तक ये चल जाता है और काफी लाइट वेट है, कंफर्टेबल है, I P sixty eight rating है। अब दुनिया में आप कहीं पे भी हो, किससे ही बात करनी है, कोई दिक्कत नहीं भाई। तो अब मैं बात करता हूँ रियल लाइफ ट्रांसफॉर्मर की। पिक्चर आपने देखी होगी, ट्रांसफॉर्मर काफी कूल सा था। एक्चुअल में रियल ट्रांसफॉर्मर, एक ट्रांसफॉर्मर के जितना बड़ा है, जापानीज इंजीनियर एक था तो उसने सत्रह टन के भारी रोबोट को बनाया। इसकी लंबाई 37 फीट है और इसमें एक डीजल का इंजन लगा रखा है। छह पैर हैं जिससे मूव कर लेता है। वैसे इसको बनाया चीजों को उठा के रखने के लिए, बट वो तो क्रेन से भी उड़ जाती थी।
भाई को बस मन कर रहा था कि पिक्चर वाला बना दूं कि मेरे ऊपर पिक्चर बने। आप लोगों ने पता नहीं बैक टू फ्यूचर मूवी देखी है कि नहीं, बट ये स्केट बोर्ड तो भाई याद होगा जो हवा में उड़ने वाला था, बट अब ये रियल लाइफ में आ चुका है। किक स्टिक एक ऐसा gadget है जो स्केट बोर्ड को मोटराइज्ड बना देता है एंड ये फ्लोर से थोड़ा ऊपर रहता है, हवा में उड़ता भाई। इसमें आपको तीन हॉर्स पावर मिलती है एंड थर्टी किलोमीटर पर आवर की आप स्पीड में इसको चला सकते हो। इसमें पावर तो है बट इसके अंदर ब्रेक नहीं है, तो जैसे साइकिल में ब्रेक लग जाती है वैसे आपको ब्रेक इसमें पैर से ऐसे लगानी पड़ेगी, ऐसे टेढ़ा मोड़ के स्किड मार के। टेक्नोलॉजी अब आ गई है भाई, आपने देखे होंगे सीएस में निकले थे ट्रांसपेरेंट टीवी, कांच को टच स्क्रीन बना सकते हो अब आप। अगर सोचो आप जो कांच घर पे यूज करते हो उसमें टच हो जाए, आपको कार में हैंडल ही लगाओ, कांच के ऊपर ही पिन डालनी हो बस। बहुत सारी चीजें अनलॉक हो जाएंगी अगर कांच में डिस्प्ले आ जाए, और ये हो चुका है। लुमिनेट टेक्नोलॉजी, इस टेक्नोलॉजी से आप किसी भी विंडो को आप इंटरैक्टिव टच डिस्प्ले बना सकते हो। वैसे अभी ट्रांसपेरेंट टीवी आ गया तो आपको दिखता तो है ही कांच को, मैं आपको अंदाजा बताता हूँ, टीवी में बटन लगाने की जरूरत नहीं, रिमोट लगाने की जरूरत नहीं, टच करके चेंज कर लो। भाई देखो एक मैं बताता हूँ, एक गाड़ी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, कंफर्ट, सेफ्टी, जो इस वाले gadget में बिल्कुल भी नहीं है, बट ये तब भी futuristic है। आप लोगों को याद होगा बचपन में टायर को डंडे से मारते थे, मजा आता था। इसमें धक्का लगाने के लिए आपको खुद टायर के अंदर बैठना पड़ेगा, गाड़ी भी नहीं है टायर ही है। इसको बेसिकली एक मोनोव्हील बोला जाता है। आप इसके अंदर बैठोगे, टायर ऑटोमेटिकली बाहर वाला घूमता है, बट आप स्थिर रहते हो। वो नहीं होता जिसमें आप ऐसे चूहे को लगाते हो, चूहा गोल गोल घूमता रहता है चिक, चिक, चिक करके, सेम वही है, बस ये रियल लाइफ में इंसानों के लिए। सुनने में आपको डेफिनेटली थोड़ा सा अजीब सा लगेगा, मोटर स्पोर्ट टाइप थोड़ा सा है। इसकी हाईएस्ट स्पीड 98 किलोमीटर पर आवर है, बट इतनी स्पीड में चलाना इसको बहुत ज्यादा खतरनाक होगा मेरे हिसाब से। मैं पर्सनली बताऊं तो मैं तो पैदल चला हूँ इससे बढ़िया। ये थे काफी सारे मजेदार gadget जो हमने ऑनलाइन देखा, हमने सोचा भाई आपको दिखाएंगे, आपको भी मजा आएगा। टेक्नोलॉजी डेफिनेटली आगे बढ़ रही है और हम कोशिश करते हैं भाई जो नेक्स्ट लेवल टेक्नोलॉजीज हैं वो आप तक पहुंचाए और थोड़ा मजे भी करें। आपको बताना कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में, और ऐसी और बनाए कि नहीं। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो। बाय।